नमस्कार, JYOTISH TANTRA MANTRA VASTU चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपका पैसा कहीं डूब गया है, आपने किसी को पैसे उधार दिए थे और वो पैसा वापस नहीं कर रहा है, या आपका पैसा कहीं फंस गया है, आपको मिल नहीं पा रहा है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत आसान से उपाय बता रहा हूँ। इन उपायों को करें और आप देखिए कि आपका पैसा वापस मिल जाएगा। पहला उपाय, ये आपको सात शनिवार करना है। शनिवार के दिन पीपल के सात पत्ते ले आइए। पत्ते अखंडित हों, कहीं से टूटे फूटे ना हों, और पूजा के आसन के नीचे रखिए, उस पर बैठिए, पूर्व दिशा की ओर मुंह करके अपने इष्ट देव या बजरंगबली का ध्यान करें। मन ही मन प्रार्थना करें कि आपको आपका पैसा वापस मिल जाए। इसके बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें। सात शनिवार ये उपाय कीजिए, आप देखिए कि आपका पैसा वापस मिलना शुरू हो जाएगा। दूसरा उपाय है, शुक्रवार की रात को एक कपूर जलाइए और उसे एक मिट्टी के दिए से आधा ढक दीजिए। कपूर का काजल बनाना है आपको। जब कपूर पूरा जल जाए तो उसका धुआं काजल के रूप में दीपक में इकट्ठा कर लीजिए। एक भोजपत्र लेकर के इस काजल से उस व्यक्ति का नाम लिखिए जिसको आपने कर्ज दिया है। इसके बाद उस भोजपत्र पर सात बार हाथ से थपकी मारिए और आदेश दीजिए कि वो आपका कर्ज लौटा दे। इस प्रयोग को करने के बाद भोजपत्र को अपनी तिजोरी के नीचे दबा करके रख दीजिए। अगली सुबह उस व्यक्ति के घर जाकर के उससे कहिए कि वो आपका पैसा लौटा दे, पैसा आपका वापस होना शुरू हो जाएगा। और तीसरा है, रुका हुआ पैसा या फंसा हुआ पैसा पाने का बहुत बढ़िया उपाय है। इसको आप करेंगे तो पंद्रह दिन में धन वापसी शुरू हो जाएगी। आटे का एक दीपक बनाएं जिसमें कि दो तरफ बाती हो, उसमें तिल का तेल डालिए और एक चुटकी पीली सरसों उसी दीपक में डालिए। इस दीपक को बटुक भैरवनाथ जी के मंदिर में शाम के समय जाकर दोनों तरफ की बाती जलाकर दीपक को रख दीजिए। ये कार्य आपको शनिवार के दिन करना है। दीपक जलाते समय जिस व्यक्ति के पास आपका पैसा फंसा है उसका नाम लेकर के और बटुक भैरवनाथ जी को बताइए कि इस व्यक्ति के पास मेरा पैसा फंसा हुआ है, आप उस पैसे को मुझे दिलवा दीजिए। इसके बाद आपका काम खत्म। बटुक भैरवनाथ जी वो पैसा आपको दिलवा देंगे। तो ये छोटे-छोटे तीन उपाय मैंने बताए हैं और बहुत आसान से उपाय हैं। अगर ऐसी स्थिति आपके साथ है तो आप एक बार ये उपाय करके देखिए और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने साथियों और अपने मित्रों को भी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा ताकि उनके सामने भी ऐसी समस्या आ सकती है और अगर आप उनके सामने ऐसी समस्या आ रही है तो वो भी इस उपाय को करें और इसका रिज़ल्ट देखें, बहुत अच्छा रिज़ल्ट आता है। नमस्कार।